हाव रूफीक्स वान प्लास नोट सीई कॉल स्क्रीन नोट शोविंग प्रावलम नमस्कार दोस्तों सो अगर आप सभी का तिकराच योट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बता हूंगा केस से आप जो है अपने वान-प्लास की डिवाइस में कॉल स्क्रीन नोट शोविंग प्रावलम सॉल्फ केसे कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आपके जो मॉबाइल है उसमें कॉल स्क्रीन शोव नहीं होते हैं तो अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ प्रॉब्लम हो रहा है तो वीडियो को अंतक देखे जो भी solution है उसको follow करे आपका problem solve हो जाएगा वीडियो शुरू करने से पहले make sure channel को subscribe करते हुए bell icon को click करे अगर आप online पैसा कमाना चाते हैं तो दोस्तो वीडियो description पर आपको link मिल जाएगा और किसी भी problem के regarding पर आप हमें twitter पर follow करके message कर सकते हैं तो चले दोस्तो वीडियो शुरू करते हैं तो अगर दोस्तो आपके mobile पर इस तरह के problem हैं तो सबसे पहले आप अपने mobile को restart किजिए restart करने के बाद दोस्तो चेक करके देखे अगर problem solve होते हैं ठीक है अगर नहीं हो रहा है तो जाएगे दोस्तो आपने play store में उसके बाद दोस्तो आपको यहाँ पर search करना है आपको यहाँ पर search करना है आपका phone service तो search करने के बाद दोस्तो आपको simply जाना है phone by google उसके बाद इस एपको अपडेट कर दिना है अपडेट करने के बाद दोस्तो आप बेग करें और check किजिए कि आपका problem solve होए या नहीं होए अगर problem solve हो जाता है तो अच्छी बाद है अगर नहीं हो रहा है तो आएए next solution पर जाते हैं तो दोस्तो next पर आपको क्या करना है आपको जाना है setting पर उसके बाद आप यहाँ पर scroll down कर ले scroll down करने के बाद दोस्तो आपको ज्यादा नीचे नहीं जाना है आपको event notification पर ही क्लिक करना है और उसके बाद see all apps पर जाते हुए यहाँ पर आपको find out कर लेना है phone service ठीक है तो यहाँ पर आपको search करना है phone service तो यहाँ पर आप search करते जाए तो यहाँ पर हमें mail चुका है phone service तो phone service में जाए और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर storage in cache पर click कर देना है उसके बाद clear storage में click करके आपको ok करना है तो जैसे ही दोस्तों आप याप पर ok करते हैं आपका जो phone service का data है वो clear हो जाएगा make sure सारे permissions को allow करें allow करने के बाद device को restart करें restart करने के बाद दोस्तों आप दुबारा से check करके देखें आपका problem solve हो जाएगा by any chance अगर आपका problem solve नहीं होते तो दोस्तों आप जाएए अपने mobile के setting पर ठीक है या पर दोस्तों कुछ solution करें उससे पहले आप mobile को safe mode पर reboot भी करके देखें power button को press and hold कीजिए power off के button भी 2 second click कीजिए ok कीजिए safe mode पर reboot हो जाएगा उसके बार अगर problem solve हो जाता ही तो ठीक है अगर नहीं हो रहा है तो जाए're settings पर scroll down करें system पर click करें और software को update करें system update पर जाए और system को update कीजिये system update होती ही दोस्तों आपका problem solve हो जाएगा अगर इस update में problem solve नहीं हो रहा है तो next update में definitely आपका problem solve होगा ठीक है कर सकते हैं तो दोस्तों मान लिजे software update करने के बाद problem solve नहीं हो रहा है तो क्या कर सकते हैं तो आपको temporary solution करना है जाए दोस्तों आपने play store में यहाँ पर दूसरा कोई भी phone dialer app ले सकते हैं ठीक है यहाँ पर dialer phone यहाँ आप second option को भी ले सकते हैं 4.4 rating से आते हैं और उसके बाद तो आप यहाँ पर चाहिए तो true caller भी कुछ दिन के लिए use कर सकते हैं ठीक है तो temporary solution भी आप करके इसको use कर सकते हैं तो यह था दोस्तों कुछ solutions OnePlus के mobile पे call screen not showing problems solve करने के लिए उमीद करते हैं आपको यह video बसने होगा thanks for watching